आदिकालीन प्रमुक्रचनाएं जैसे कि हम पहले आदिकाल की प्रवृतियां परिस्थितियां ये सब पढ़ चुके हैं तो आज हम करें आदिकालीन प्रमुक्रचनाएं आदिकाल की प्रमुक्रचनाएं किस प्रकार की हैं और आदिकालीन साहित्य से संबंदित कौन-कौन से प्रत्योगता परिक्षाय पूछे जा सकते हैं, वो हम आज करेंगे, और पिछली वीडियो दिखने के लिए आप हमारे चैनल पे जा सकते हैं, चैनल का नाम है हिंदी साहित्य और प्याकरन गुरू, तो चलिए शुरू करते हैं, तीन प्रकार का साहित्य इस समय चल रहा था, एक संस्क्रिट साहित्य, अब्रण साहित्य और हिंदी भाषा का साहित्य, संस्क्रिट साहित्य जैसे आनन वर्धन, रस, संप्रदाई, ये सब इसके जितने भी गुरू है, और साथ साथ में कावय है, तो कावय प्योचन, ये सब हम पहले कर भी चुके हैं, तो इस प्रकार रासों कावियों रास रचनाइ लिखे गये हैं उन سے अलग है ये चरिप प्रधान के सकते हैं और राज़्तानी भाशा में तो पहले ये देख लेते हैं कि रास का मतलब लड़ाई जगड़ा होता है ठीक है राजसानी भाशा में रास का मतलब लड़ाई जगड़ा होता है अगर हम बरच भाशा की और जाएं तो रास लीला से इस शब्द को काउंट करते हैं यहां पे हमने देखना है कि रासो, श्वद का अलग अलग सब ने क्या क्यार्ड लिया फ्रांसिसी विद्वान गार्षादातासी के हिसाब से दिनों ने फ्रेंच भाषा में पहला एतिहास बंद लिखा उनके हिसाब से राजसू या शब्द से रासो शब्द के वियरत रपते हुई किसे राज सुई है गारसा द तासी गारसा राज सुई ठीक है question बहुत बार आ जाता है अभी इसके बाद मैं last में आपसे question भी पूछूंगी जो भी आपको इसमें करवा रही हूँ उसके साथ साथ मैं आपसे end में questions पूछूंगी तो आपने उन question के answer देने है इन ही जो आपको बता रहे हैं इन में से ही उसके answer निकलेंगे तो राज सुई से रासो शब्द के वियुत पत्ति किसने मानी गारसा द तासी नरोत्तम स्वामी जी ने राज स्थानी भाषा को रसिक जो राज स्थानी भाषा का रसिक शब्द है उससे रासो शब्द के वियुत पत्ति मानी रसिक का मतलब होता है कथा कावे यानि के कहानी रसिक रासव रासो उन्होंने इस तरह से इसको डिस्क्राइब किया है कि रसिक से रासव हो गया होगा उससे रासो हो गया होगा तो रसिक्षब से विद्पत्ति किसने मानी नरोत्तम स्वामी अचारे शुक्ल जो बहुत प्रसिद्ध है इनका इतिहास हिंदी सहित्य का इतिहास 1929 में प्रकाशित हुआ हिंदी सहित्य का विकास पहले इसका नाम था तो रसायन से उन्होंने इसकी विद्पत्ति मानी वो कि इस तरह से क्यों उन्होंने मानी वो बताया है 1272 हां 1272 मंचारी जेठ बदी नम्मी बुद्धवारी बुद्धवार को नालह रसायन अरंभई रसायन शब्द आ गया तो रामचंद शुक्ल ने रासायन से रासोशब्द की व्यत्पत्ति मानी शारदा तुठी ब्रहम कुमारी तो उन्होंने रसायन इस तरह से माना और सरवाधिक प्रसिद और मान्य विचार है कि रासोशब्द की व्यत्पत्ति रासक से हुई तो रासक से व्यत्पत्ति मानी अचारे हजारी प्रसाद विवेदी जीने तो उन्होंने दो तरह से बताया रासक का एक अर्थ होता है चं होगा जहां तक लि curator आगे देखते हैं रासो काव्य तो तरहें का हुटा x stop धार में कोरा अधियंगायों आधिWow काव्य परंपर व dealing जाती है व्याम युद कि वी रस का ज्यादा वर्णन लेश भी hell Woran ज्यादा हे और धार्मिक जो जैन चरित कावे हैं धार्मिक रास कावे परंपरा जो है वो धार्मिक जैन के जो चरित कावे हैं वो हैं ये देखिए ये वाले हैं बुद्धी रास मुनी शाली भद्र प्रथम जो रास का ग्रंथ माना जाता है वो भरतेश्वर बाहु बली रास है जो कि श कि अचारे हिंदी साहित्य का वेग्यानी कितिहास 1965 में गंडपती चंद्रगुप्ची ने लिखा जिसमें उम्हाने प्रारंभी काल माना आदिकाल को और 1184 से 1350 इस्वी तक माना तो उसी क्राम में हम आगे अगर देखें तो गंडपती चंद्रगुप्ची ने पहला शाली भद्र सुरी का भरतेश्वर बहु बली रास को पहला ग्रंथ माना अब है नेक्स्ट आदिकालेन रास चरित कावे जो की जैन साहित्य एक परह से उसमें पहला बुद्धी रास ध् आसगु कवी चंदन आसगु चंदन बाला आसगु कवी सेम चंदन बाला रास और जीव दयारास आसगु कवी यह याद करना आसान है यह हमने याद करने हैं पीछे मैं कोश्चन्स पोचूंगी शायद उसमें से भी कोश्चन हो तो चंदन बाला रास जीव दयारास दोनों स्थूली भद्र रास जिन्धर्म सुरी रेवन्त गिरी रास विजै सेन सुरी रेवन्त विजै वसे विजै ठीक है नेमी नाध रास सुमती गणी नेमी मती गणी इस तरह से याद कर सकते हैं मतलब एक एक वेंजन या स्वर को आप मिला लिया कीजिए तो वो याद हो जाता है कच्छुली रास प्रग्या तिलक तिलक कच्छुली रास प्रग्या प्रज्या कहते हैं वैसे इसको ज ज और य मिलकर बनता है तो प्रज्या ज ऐसे होता है प्रज्या तिलक कच्छुली रास मैंने कव से कच्छुली कर लिया जिन पद्म सुरी सार मूर्ती जिन पद्म सार जिन पद्म सार ठीक है जिन पद्म सार या फिर जिन पद्म मूर्ती सार कर सकते हैं थोड़ा फेलट हम याद करने के लिए कर लेते हैं बादनों उसको सिट कर लेते हैं जैसे जिन पद्म मूर्ति सार ठीक है पंच पाढद्व चरितरास शाली भद्व सोरी गौतम स्वामी रास गौतम ओदयविंत मैंने इसको ओदयवंत याद कर लिए था वैसे गौतम है तो ओदय कर लिया वैसे यह क्या है उदैवंत गौतम स्वामी रास उदैवंत एक बार दोबारा कर लेते हैं बुद्धी शाली चंदन जीव आसगू स्थूली भद्र जिन धर्म सोरी रेवंत विजय रेव विजय नेमीनाद सुमती नेमीनाद नेमी मती प्रज्या तिलक कच्छुली जिन पदम सूरी रा शाली भद्र गौतम स्वामी रास उदैवंत ठीक है उसके बाद फर्स्ट तरह का है चरित काव्य दूसरे तरीके का सिद्ध साहित्य सिद्ध 84 माने जाते थे और अपने नाम के पीछे पा लगाते देख देखिए सरहप्पा लुईपा शब्रपा बहुत धर्म विक्रित हो शब्रपा इस तरह से गुरु की परंपरा और भी है जो आप हमारा गुरु वाला सा देखेंगे तो उसमें डिटेल मिल जाएगी सरहप्पा जीने दोहा कोश अच्छे से याद कर लीजिए बहुत इंप्रोटेंट है दोहा कोश सरहप्पा मैंने इसे याद कर लिया था दो ही है अलग-अलग बुक्स में अलग-अलग मिलता है तो प्लीज आप अच्छे से देखके करें थोड़ी बहुत गडबर सब में ही अभी आगे आएगा क्योंकि उस समय प्रिंटिंग ब्रेस हो थी नहीं जिसने जब जो लिखा वो पता ही नहीं चलता जो एतिहासी गरंथ ह उनके आधार पर सबने अपने आइडिया ही लगाया तो अलग-अलग विद्वानों के आधिकाल में यही नामकरण और काल विभाजन का ही डिफरेंस रहा है सबसे बड़ी प्रॉब्लम ही काल विभाजन की रही है डोमभी पा क्लियर ही है डोमभी गीतिका 844 इसवी कणहप चुहत्तर ग्रंथ मिले है इनके और कुकरीपा 16 ग्रंथ तो यह जो छे है वसिद साहित्य के प्रमुक रचनाकार माने जाते हैं हो जाएगा आगे चले उसके बाद नाथ साहित्य है प्रॉपर इसका कोई ग्रंथ नहीं मिल रहा है एक्चुली मिले है जिन ग्रंथों को हमन खिशेंद्र माने जाते हैं लेकिन ज्यादा प्रसित गोरकmekना 12-14 शतितक का इनका समय है, 9 नात माने जाते हैं, जिनमेंसे आदिनात शिव जी को माना जाते हैं, अब इनका एक हम दोहा देखते हैं, दोहा से मुझे याद आया, जो हिंदी में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध और प्राचीन छंद है, वो दोहा ही है, दोहा में ही लिखना सबसे पहले शुरू किया था, सोवता अवधु जीवता मुवा, बोलता अवधु पयंजरई सुवा, गोरकनात जी की रचना है, गोरकनात जी का ये वाक्य है, बहुत बार पूछा जाता है, सोवता अवधु जीवता मुवा, बोलता अवधु पयंजरई सुवा, गोरकनात जाएवाय चारत मिल्या सहू। चरपट नाज जी का बहुत प्रसिद्ध है नो लख पातरी आगे नाचे, पीछे सहज अखाड़ा, ऐसे मनले जोगी खेले, अब अंतरी बसे भडारा। गोरक नाज जी का इन तीनों में ये शबस्यादा प्रसिद्ध है, नो लख पातरी आग नार्पती नाल हमीर रासो शारंगधर विजय पाल रासो नल सिंग खुमान रासो दलपति विजय पर्माल रासो जगनिक पर्माल रासो को आलहा खंड भी कहा जाता है आलहा और उदल की इसमें वीरता का वर्णन है, जो पृत्वी राज रासों है, वो नामसी पता चल रहा है, पृत्वी राज रासों के बारे में है, चंदर बदाई उनके मित्र ही थे, 1343 इस भी भी कहा गया और बार्मी शत्ती भी इसका दिया गया है, मेरे को ऐसा जहां तक आइडिया है, 1343 होना चाहिए, वैस देव, नर्पती, पृत्वी राज तो अपने आप याद हो गई, आपको चंदर बरदाई, हमीर, रंगधर, विजय पाल नल, विजय पाल नल सिंग, खुमान रासों दलपती विजय, परमाल रासों जगनिक, तेरवी शती, ये इनके सन है, अन्य में भटकेदार जय चन प् प्रकाश, ये रचना आप्राप्थ है, ये दोनों मदुकर कवी की, और भटकेदार की जय चन प्रकाश और जय मयंग जस्चंद्रिका, ये दोनों आप्राप्थ रचना हैं, बारवी शती की, फिर हम पढ़ते हैं, कुशल राब, ढोला मारूरा दूहा का, कहीं इसकी उखने गजल, खालिक बारी, खालिक बारी, खुसरो की पहेलिया, पहेलिया तो आपने बहुत देखी होंगी इनकी, एक थाल मोतियों से भरा, सबके सिर पर ओंधा धरा, सबके सिर पर थाल फिरे, मोति उससे एक ना गिरिये, तो बहुत बार देख पढ़ा होगा आपने, इ प्रफम कवी अगर पूछा जाए तो अमेर खुसरो ही है बार्वी से तेरवी शतिमीन होने अपनी रचनाये लिखी और अनेक शासनकाल भी इनों अपने जीवन में देखे फिर है आधी कालिन अब्रंश रचनाये पहला संदेश रासक अब्दुर्रह्मान बार्वी शति का एंड है और संदेश रासक एक तरह से एक विरह कावे है उसके बाद है पाउंचरियो रिटनेमी चरियो और नाकुमार चरियो ये लिखा शन दस्वी महापुरण लिखा पुष्पदंद जीने दस्वी शति में भविस्यत काहा धनपल धस्वी शति उपदेश, रसायन, राष जिन्दत, सुरी, बार्मी शति में और ये एक तरह से इन।IGHT गायन से संब्दित ग्रंथ है पर्मातन प्रकाश और योक सार दोनों ही लिखे जोईंदू चटी शती माना गया है धर्म और दर्शन का है इसमें पाहुर दोहा लिखा राम सिंग्जी में बहुत बाराता है ग्यार्मी शती ग्यारा पाहुर राम ठीक है प्राकृत पैंगलम छंद शास्त्र है और इसे कईोंने रचना की है क्लियर किसने की है यह पत है डोला मारूराद दूहा कुशलाब हम करी चुके हैं यह एक तरह से डोला और मारवाणी का विरह कावय माना जाता है ग्यार्मी शती का छटी नंबर पर हम करेंगे आदिकाली इन गद्यस आहित्ते कौन सा है दो है वर्ण रतनाकर और राउल वेल वर्ण रतनाकर लिखा ज्योती रिश्वर ठाकुर जी ने मैथली हिंदी का गड्यस रचना है यह और राउल वर्ण जो है शिलांकित कृति है बहुत बाहुत बार आता है शिलांकित कृति याद रखना रोड़ा जी ने लिखा दसमी शतिमे द्यान से पढ़ना गयोकि बाद में कोस्चण पूछन इस आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी प्लीज हिंदी साहित्य और व्याकरन गुरू चैनल का नाम है सेम आप इंग्लिश में भी टाइप कर सकते हैं एचाई एन डियाई से एचाई डियाई प्लीज इस चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करें अपने सभी वट्सप ग्रूप में इसे प्लीज शेर कर दीजिए ताकि थोड़ा सा चैनल ग्रो कर सके थैंक्यू अब आगे चलते हैं अगर आपने अब तक सब्सक्राइब का बटन नहीं दबाया है तो नीचे का लाल रंग का सब्सक्राइब बटन बिल्कुल फ्री है कुड़ पर प्रकार की शिया इसे अमने सब्सक्राइब को यह थिल विवाद है और नाई का व्यास अंधी का इन्होंने मनोहरचितरन के सद्येसनाता और अप्रकार की नारी का बहुत कूड वर्नन किया है इन्होंने एंड तक कामिनी करय सनाने हेरत ही हिरदय हनय पंच बाने कामी नहीं करें सनाने कामी नहीं सनान कर रही है और हेरत ही देखते ही हिरदय में पांच बान लगते हैं ये इनकी रचना है क्लियर दिखी रहा है कि श्रिंगारी कभी है सेम बात अचारय शुक्ल जी ने भी कही है कि विद्यापती के पद अधिकता श्रिंगार के ही है जिसमें नाइका और नायक राधा कृष्ण है नाम मतलब अगर अपने ईश्वर का रख दिया राधा और कृष्ण का रख दिया देवी देवता का रख दिया तो इसका मतलब यह थो रही है कि आप कितने भी डीपली आप गीत कोविन के पदों को अध्यात्मिक संकेत बताया है वैसे ही विद्यापती के इन पदों को भी लेकिन इसमें अध्यात्मिकता मुझे तो खुद भी नहीं रिखती मैं आचारे शुकल जी से पूरी तरह से सैमत हूँ रचनाय किर्तिलता किर्तिपता का अब कार बताईए आप मुझे कैसे बताएंगे फीडबैक देकर बताईए अगर आप तक आपको नहीं आया तो मैं बता देती हूं रोडा कृत राउल वेल यह मैंने आपसे बोला भी था एक थाल मोतियों से भरा सबके सिर्पर और अधरा चारों और वह थाल फिरे मोतियों से ए आपको इसमें नहीं बताया है तो श्याम बिहारी मिष्डेव और गणेश बिहारी मिष्डू तो यह तीन नाम है श्याम शुपदेव और गणेश हिंदी नवरत्न के लेखा कौन है यही मिष्र बंदु जी है मैं यह अंसर बताती जा रही हूं आपको फीड़बैक की तो ज़रोती नहीं है ना चर्या पत्के रचना कर नहीं बताऊंगे पीछे वीडियो में देख लीजिए हिंदी का सबसे प्राचीन चन नहीं बता रही मैं आपको आप फीडबैक दीजिए नीचे कमेंट करके या फिर आप पीछे वीडियो में देखिए आधिकाल के अब किसने कहा चंदरधर शर्मा गुलेरी रासायन से रासो शब्द की व्यूत्पत्ति किसने मानी नहीं बताऊंगी पीछे वीडियो में देख लीजिए वैसे र से उनका नाम है कच्छुली रास के रचनाकार कौन है कच्छुली रास भी पीछे आ चुका है अगर आपको ध्य अलहाखन और इसके रचनाकार आप पीछे देख लीजिए महापुरान के रचनाकार कौन है महापुरान जो अब्रेंट साइट करने सबसे बड़ा रचना मानी गई है महापुरान अब मैं आपको बता नहीं रहे हूं यहां से देख लेना और कौन सी शती है दस्वी शती है